बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सैंडविच की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रहे हैं। वेज सैंडविच बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनता है, तो चलिए देख लेते हैं इसे किस तरह से बनाना है। हमने यहाँ पर कुछ वेज लिए हैं, जैसे कि टमाटर, प्याज, शिमला मिर्च, हरी मिर्च ली है और यहाँ पर हमने बंद गोभी ली है। अब इसे हमें सब चीज़ों को चॉप कर लेना है, बारीक चॉप कर लीजिए। ये देखें, यहाँ पर हमने सारे वेज को चॉप कर लिया है। इस तरह से चॉप करके आपको साइड में रख देना है। यहाँ पर ब्रेड के स्लाइस लिए हैं, मैंने यहाँ पर वाइट ब्रेड लिया है, आप चाहे तो ब्राउन ब्रेड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे वन टेबल स्पून टोमेटो केचप ऐसे ऊपर से लगा लेना है और उसके ऊपर हम टमाटर डालेंगे, प्याज डालेंगे चॉप की हुई, चॉप की हुई हरी मिर्च डालेंगे और उसके ऊपर शिमला मिर्च डाल देंगे चॉप की हुई। ये सब मसालों को ऐसे हमें डाल देना है। बच्चे वैसे तो वेज नहीं खाते हैं, अगर इस तरीके से खिलाएंगे तो बच्चे बहुत खुशी खुशी खाएंगे। अब यहाँ पर मैंने गोभी जो चॉप करके रखी थी वो भी शामिल कर ली और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर, थोड़ा सा नमक ऐसे स्प्रिंकल कर लेना है। ये देखिए, इसके ऊपर से लगाकर अब दूसरे ब्रेड की स्लाइस लेंगे, उसके ऊपर भी टोमेटो केचप लगाकर इसके ऊपर इससे ऐसे प्रेस कर लेना है। इसे अच्छे से प्रेस करने के बाद अब एक पैन लेंगे, पैन पर हमने ये घी लगा लिया है, आप चाहे तो बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके ऊपर थोड़ा सा घी इस तरह से लगाने के बाद अब ये जो ब्रेड का सैंडविच है इसके ऊपर रख देंगे और इसे अच्छे से प्रेस करते हुए इस तरह से दबाते हुए हमें सेक लेना है। ये देखिए, इस तरह से अगर आप इस तरह से दबाकर सेकेंगे तभी वो अच्छे से क्रिस्पी होगा ब्रेड, इसलिए आपको इसी तरह से प्रेस करते हुए सेक लेना है। अब एक साइड हो जाने के बाद इसे पलट लेंगे और दोनों साइड से इसी तरह से क्रिस्पी होने तक सेक लेते हैं। घर पर इतना मज़ेदार सैंडविच बन के तैयार हो जाता है। शाम की चाय के साथ हो या फिर सुबह में नाश्ते में आप इसे बना सकते हैं, बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। तो यहाँ पर सैंडविच बनकर तैयार हुआ है। मैंने इसे थोड़ा सा घी फिर से लगा लिया है। दोनों साइड से फिर से थोड़ा थोड़ा घी लगा लीजिए और इसे अच्छे से सेक लेना है। यहाँ पर सैंडविच बन के तैयार है। अब इसे हम निकाल लेते हैं। बहुत मज़ेदार बनाता है ये सैंडविच। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, अपने बच्चों के टिफ़िन में हो या सुबह के ब्रेकफास्ट में, नाश्ते में भी आप इसे दे सकते हैं। ये देखिए, ये सैंडविच बनकर तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो तो मेरी रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। अगर मेरे चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं। अब मैं आपको बताती हूँ कि ये कितना क्रिस्पी बना है। ये देखिए, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बन के तैयार होता है। अब यहाँ पर मैंने इसे मेयोनीज़ के साथ सर्व किया है। अगर आपके पास मेयोनीज़ नहीं है तो टोमेटो केचप से भी इसे सर्व कर सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आ रही हो तो एक लाइक ज़रूर करें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।